नमश्कार दोस्तों पिछले वीडियो में हमने गेमिंग के बारे में बात की कि गेमिंग इतनी अडिक्टिव क्यों है पहले के मुकाबले अब और दूसरी बात हमने की कि उसकी वज़े से क्या-क्या लाइफ में बदलाव आते हैं जिनकी वज़े से परिशानी हो सकती है क्राइटिरिया हैं जिसमें से पांच होने चाहिए कम से कम एक साल तक तभी हम कहेंगे कि गेमिंग अडिक्शन है जो वन बाइवन में आपसे डिस्कूस करता हूं सबसे पहला क्राइटिरिया है दोस्तों प्री ओकुपेशन विद गेमिंग का मतलब है कि जब आप गेम खे सब्सक्राइब करना है ये करना है बक जब आप नहीं भी खेल रहें तब आप ले लेटे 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 गेम के बारे में सोच रहें हूं ऑowanेicy को लोटी कि जब लगती है या dependence कहते हैं या use कहते हैं हम नए criteria में तो इसके साथ हम इसको relate करते हैं तो होता कहा है कि शुरू-शुरू में जब इंसान शराब पीता है तो एक-दो पैक पीता है और कभी कभार कभी शादी में पीली बर्डे में पीली कोई बुरा में नहीं मानता और 90% इतना ही पीते हैं इसे जादा नहीं पीते बट दिरे-दिरे के ओता है फिर वो रोज पीने लगते हैं और दिरे-दिरे जो मज़ा पवे में आता था वो बोतल से आने लगता है तो tolerance मतलब जो है आपकी जो मातरा बढ़ती जाती है तो गेमिंग में क्या होता है पहले जो आती है और दूसरी दुनिया में चलेगे लेकिन अब वह एक घंटा नहीं चार घंटे हो गए तो फिर तो प्रेशानी है क्योंकि अगर वह चार घंटे हो जाएंगे तो सोते सोते आप दो बच जाएंगे अब ऐसा भी नहीं कि आपने गेम खतम की और आपको अचानक नहीं और हात कापने लगते हैं नीद नहीं आती, और जब सिगएट नहीं मिलती यह तो लोग को कबिफ हो जाती हय जब जाये नहीं मिलती है तो चाये देखा गया है बच्चोंने तो फोट करनी शुरू कर दी और बहुत रेर केसे कबज हो जाती है जब चाहे नहीं मिलती है तो सर में दर्द हो जाती है इसको विड्रॉल बोलते हैं कई पर तो ऐसा होता है कि बैट्टी ना मिले तो लोग चिला पड़ते हैं उसी तरह से जब गेम नहीं मिलती है तो घबरहाट होने लगती है बिचैनी होने लगती है उदास जो भी करना है, ऐसा नहीं कि आपने एकदम आर्मी की तरह रूल अपलाई कर दिया और गड़बड हो जाए, तो इस चीज का भी आप फ्लीज ख्याल रखेगा, तो विड्रॉल में यहां तक बात जा सकती है, तो जब वो चीज नहीं मिलती है, अगला जो पॉइंट आता है इंसान खुछ चाहता है कि वो छोड़ दे, इसे नशा करने वाला भी चाहता है कि वो छोड़ दे, बल्कि अगर गेमिंग को अगले पॉइंट्स को, तो हम इटिंग से कंपैर कर सकते हैं क्योंकि कोई इंसान मोता हो गया और वो चाहता है कि वजन कम हो जाये मैं कि अग्षरण करें टाइम पर आंगे कहने तो शी तरह इंसान जो गेमिंग कर रहा है वह चाहता है कि मैं जो एंगर का काम कर दूँ बट वह चाहाँ के, अगि कम नहीं कर पाता एक गंटा हो चुका, so that is the point, उसके बाद हम बात करेंगे कि इनसान वो चीजे छोड़ देता है जो वो पहले करता था, जैसे बच्चा है तो पहले वो फुटबॉल खेलने बाहर जाता था, क्रिकेट खेलने बाहर जाता था, अपने दोस्तों से बात करता था, अपने मापाप तो वो सारे काम जो हैं, अब वो बैक सीट ले लेंगे, जैसे अगर हम दुबारा से अलकॉहल से कंपेर करें, पहले तो हम तब ड्रिंग करते थे, जब शादी होती थी, या कोई फंक्शन होता था, अब तो ड्रिंग की फंक्शन है, आओ बैठें, बस यही काम है, उसी तर को कॉंटिन्यू करना, और अगला पॉइंट है, अपनी फैमिली से छुपा के, जैसे चुपा के गैंबलिंग करते हैं, लोग सट्टा खेलते हैं, अब तो गेम्स में भी सट्टा आ गया है, और नेक्स लेवल पर जाने के लिए भी काफी सारे पैसे खर्च करने बढ़ते ह हैं, जैसे रीसेंटली एक बच्चे ने सोला लाक रुपे खुद की गेम्स तो खरीदी-खरीदी अपने दोस्तों को भी खृदवा दी, क्योंकि बच्चों में पीर प्रेशर भी बहुत जादा होता है, दूसरों को दिखावा भी करना चाते हैं, क्योंकि उम्र ही ऐसी होत नहीं कर पारें, तो गेमिंग से बहुत सक्सेस मिलती है, तो किसी भी कीमत पर उसको छोड़ना नहीं चाहता है, छुप-छुप के खेलें, तो उनकी self image के लिए बहुत important हो जाता है, तो इसमें ये भी important है कि आपको लगता है कि बच्चे का concentration की कमी थी शुरू से या पढ़ क्योंकि screen बहुत fast change होती है, तो वो उन बच्चों के मुकाबले ज्यादा बेटर खेल पाते हैं, जो normal बच्चे होते हैं, तो उस तरह वो gaming में भी अच्छे होते हैं, तो उसकी वज़ा से काफी addiction के chances बढ़ जाते हैं, और ADHD में वैसे भी addiction के chances जो हैं, वो ज्यादा होते हैं, कि risk बन जाता है आपकी job के लिए, या academics के लिए, जैसे बच्चा है तो उसकी बढ़ाई में फरका जाएगा, और जो बढ़ा है तो उसकी job में फरका जाएगा, तो इन 9 में से कोई भी अगर 5 criteria present हैं, और वो एक साल से जादा हैं, तो इसका मतलब gaming अप जो है, वो बहुत achievement, जो socialization उसको वहाँ से मिल रही है, उसको वो ही चीजें बाकी चीजों से कैसे मिलेंगी समझाएंगे इस बारे में, और one-to-one therapy भी होगी, मतलब जो gaming कर रहा है, इंसान और psychologist, family involvement भी होगी, यह भी important है, कि हम चाहते हैं कि बच्चा जो है, वो time पर सो जाए, या जो बड़ा है, वो सो जाए, बट हम अपने Instagram पे लगे हैं, हम अपने WhatsApp पे लगे हुए हैं, तो ऐसा तो नहीं होगा ना, अब जैसे आप डाइटिंग वाला example लीजे, कि एक बंदा है, उसका वजन 100 kg है, वो चाहता है कि 80 kg कर ले, तो उसने बचारे ने plan मनाया कि अब तो मैं ना कुछ खाऊंगा नहीं, तो उसकी भेहन-brother खा रही है, उसकी पिताजी प्रिजा मंगा रहे हैं, तो ऐसे तो काम नी चलेगा, ना, फैमली मेंबर को भी कॉपरेट करना पड़ेगा, तो उनको भी अपने phones बंद करने पड़ेंगे, अपना internet connection बंद करना पड़ेगा, अब जो भी फैमली का टाइम है, वो 9 बजे है, सुनके कई लोग खड़े होंगे अपनी कुर्सी से, 11 बजे है, मतलब कोई टाइम हो तो अच्छी बात है, क्योंकि मेरे माइंड में स्लीप का वीडियो भी है, उसे साफ से तो 9 बजे टेकनोलजी टाइम बंद हो जाना चाहिए, that is very important, but anyway जो भी आपका टाइम है, उस पर्टिकुलर टाइम पर उसे बंद कर देना चाहिए, तो दोस्तों अगर इससे बी बात नहीं बन रही है, तो पुराना जैसे हम बोलते हैं कि इसको गाउं भेज दो, अगर कोई शहर में रहता है, कोई गाउं में खेलता है, तो तो गाउं मे जैसे नश्या मुक्ती केंदर होता है, उसी तरह डी टॉक्सिफिकेशन ऑफ टेकनोलोजी भी होता है, और बगाइदा इसके फाइव स्टार टाइप सेंटर भी होता है, ब्रॉड में इंडिया में तो अभी इतना कॉंसेप्ट नहीं है, जहां पे लोग अपना टेकनोलोज सारे चीजे हटानी पड़ी हैं, लेकिन मोबाइल तो शायद हटाना प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है, अब किसी मोबाइल देखके गेमिंग ट्रिगर हो जाती है, तो उसके लिए तो दिक्कत है, और जैसे कि आप बेट लॉस में होता है कि जब आप 2-3 महीने तक अप लेकिन है कि टाइम के साथ अगर वो सीखते रहेंगे तो उससे बाहर निकल जाएंगे, जैसे सिग्रेट छोड़ते हुए भी, डाइटिंग में, सब जगाए सेम इशु रहता है, कि हम फिसल जाते हैं, फिर दुबार पैक आप आ जाते हैं, एक बार फिर बाहर निकल भी ज अच्छे हैं, या इस परज़र सिंड्रोम इस तरह की कुछ परिशानिया हैं, तो वो एक साइकाटरिस्ट या साइकॉलोजिस्स से मिलके, आपको मदद मिल सकती है, तो इस तरह की चीज़ें तो वेट नहीं करना चाहिए, कि यह सारी दिक्कते बढ़ जाए, वजन बढ़ से हम और कि जितनी जल्दी वापिस आजेंगे, उतना अच्छा होगा, उसी तरह गेमिंग भी एक लेवल तक ही रहे, इंटर्टेन्मेंट रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, यसे कभी कभार पीजा खाना कोई प्रॉब्लम नहीं है, कभी कभार आलकॉहल लेना, इस तो के बट नॉट ऑन रेगुलर बेसिस, तो मैं ना टेकनोलोजी के खिलाफ हूँ, और ना ही मैं गेमिंग के खिलाफ हूँ, दोनों ही चीजें इंटर्टेन्मेंट का पाट है, यह तो उसकी तरह हैं, पावर की तरह हैं, आप किस तरह से इस्तमाल करते हैं, उस पर डिपे